नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the HFF अड्डा में। दोस्तों, ये खबर है iskcon temple और उसको लेकर छिड़े घमासान को लेकर, जिसमें iskcon temple के खिलाफ भद्दे कमेंट किए गए हैं। इस खबर में तीन पक्ष हैं। एक है खुद iskcon temple. ISKCON temple भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है, जिसके बारे में लगभग सभी लोग जानते हैं। इस खबर में दूसरी पार्टी है Shemaroo, जिसके प्लेटफॉर्म पर iskcon temple के खिलाफ ये भद्दे कमेंट किए गए। जबकि तीसरी पार्टी है कॉमेडियन सुरलीन, जिन्होंने iskcon temple के खिलाफ ये तमाम भद्दी बातें कही। दोस्तों, ये तो बात हुई कि इसमें कौन-कौन सी पार्टियां शामिल हैं। अब आपका ज़्यादा वक्त लिए बगैर आपको बता देते हैं कि आखिर सुरलीन ने कहा क्या, जिसकी वजह से न सिर्फ सोशल मीडिया पर बल्कि एक बड़ा घमासान जो है वो खड़ा हो गया है। iskcon temple की तरफ से भी लगातार इसे लेकर बयान आ रहे हैं, एफआईआर फाइल करने की बात कही जा रही है। Shemaroo इस पर माफी मांग रहा है, लेकिन iskcon temple का प्रशासन इस पर राजी होने को तैयार नहीं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि सुरलीन ने आखिर ऐसा क्या कहा था। दरअसल Shemaroo का एक कॉमेडी शो है जिसका नाम है कॉमेडी स्टूडियो। इसमें अलग-अलग तरीके से कॉमेडियंस आकर कॉमेडी करते हैं, समाज के डिफरेंट पहलुओं पर बात करते हैं, समाज के अलग-अलग हिस्सों का मजाक उड़ाते हैं और उस पर बैठे यहाँ पर तमाम लोग इस पर तालियां पीटकर इस पर हंसी ठहाके लगाते हैं। इससे इनका मनोरंजन होता है। पहले आप जानिए कि आखिर सुरलीन ने कहा क्या था। सुरलीन ने कहा था, बेशक हम सब iskcon वाले हैं, पर अंदर से हम सब ह, आगे ह से गाली का इस्तेमाल किया गया, पॉर्न वाले हैं। इसके अलावा वो कहती नजर आ रही हैं कि धन्य है हमारे ऋषि मुनि, जिन्होंने थोड़ी सी संस्कृत यूज करके अपने बड़े-बड़े कांड छिपा लिए, जैसे कि कामसूत्र। इस तरीके की कई सारी बातें सुरलीन ने इस कॉमेडी शो में कही और यहाँ बैठे तमाम लोग हिंदू समाज और उसका एक प्रतिष्ठित मंदिर संस्थान iskcon के खिलाफ हो रही इन बातों पर हंसी और ठहाके लगाते नजर आते हैं। iskcon ने मुंबई पुलिस को लिखे इस पत्र में कहा है कि इस वीडियो की भाषा न केवल आपत्तिजनक है बल्कि अपमानजनक भी है। दोस्तों, आपको बता दें कि इस शिकायत के सामने आते ही विवाद और ज्यादा बढ़ता देखकर वीडियो को तुरंत यूट्यूब से Shemaroo ने हटा लिया है। लेकिन Shemaroo की माफी के बावजूद भी iskcon temple लगातार इस पर भड़क रहा है। उन्होंने इसे लेकर एक बयान भी जारी किया है और साथ ही आरोप लगाए हैं कि सनातन धर्म के खिलाफ मजाक उड़ाकर सुर्खियों में आना और फेमस होना कॉमेडियंस के लिए एक फैशन बनता जा रहा है, जबकि दूसरे धर्म के खिलाफ ऐसा करने पर एक बड़े विरोध का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में हिंदू धर्म के खिलाफ इस तरह की अनर्गल बातों को बर्दाश्त क्यों किया जाए।
कोई भी आता है घंटा बजा के जाता है, but no more. ISKCON has taken it very seriously and we will make sure that it does not go unpunished.
हालांकि इस नाराजगी के सामने आते ही Shemaroo ने ट्विटर पर खुद को इस विवाद से अलग करने की कोशिश करते हुए और सुरलीन और शो के एंकर बलराज सयाल, जी हाँ नाम याद रखिएगा, बलराज सयाल के भविष्य में किसी भी तरह का एसोसिएशन रखने से साफ मना कर दिया है। दोस्तों, आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या इस तरह से किसी एक धर्म को टारगेट करते हुए कॉमेडी करना भद्दी कॉमेडी के दायरे में नहीं आता है? क्या इसे बर्दाश्त किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, या iskcon temple को लगातार अपने स्टैंड पर कायम रहना चाहिए? आप अपनी राय नीचे आकर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई हो, हमारा काम पसंद आया हो, तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। धन्यवाद।